आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। रिलायंस कम्युनिकेशन में दो दिन से लगातार गिरावट आ रही है, क्या है कारण और क्या ये अच्छी खबर है गिरावट आना? आइए समझते हैं क्यों कह रहे हैं ये अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। क्या है लेवल खरीदने के लिए? रिलायंस कम्युनिकेशन एक मल्टी बैगर है आगे आने वाले समय के लिए और ये जो गिरावट है आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। देखिए, सुनने में आ रहा है ट्रेडिंग सर्कल के अकॉर्डिंगली रिलायंस में buy the data centre of Reliance Communication, जो वन ऑफ द एसेट है यहां पर। क्यों इतना इंपॉर्टेंट है डाटा सेंटर, पहले इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। रिलायंस कम्युनिकेशन के सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताएंगे Technical Analysis के माध्यम से। जो कार्ड बिजनेस है ये इंडिया में काफी ग्रूम कर रहा है और इसमें सब लोगों को अब डाटा सेंटर इंडिया में रखने पड़ेंगे। अगर आप इंडिया के कस्टमर को डाटा रखेंगे तो वो आपको भारत में ही रखना पड़ेगा। आरबीआई की नई गाइडलाइन आई है जिसकी वजह से यहां पर डाटा सेंटर की काफी ज्यादा डिमांड हो गई है और इसी वजह से मुकेश अंबानी जी इसको खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। आइए जरा चलकर देखते हैं क्या है टेक्निकल व्यू। अभी तीन रुपए साठ पैसे का शेयर चल रहा है, अभी सात प्रतिशत गिरा हुआ आज वॉल्यूम, करीब नौ करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं इसमें। और अगर डिलीवरी देखें तो गिरावट के टाइम पर डिलीवरी करीब छियालीस परसेंट है यहां पर, तो काफी लोग खरीद भी रहे हैं, इस बात समझिए। दो दिन से जो हाई बनाया था इसने फोर रुपीज सेवेंटी पैसे का, आज ये तीन रुपए साठ पैसे, एक रुपया गिर चुका है और ये फिर से अपनी बाई रेंज में आ चुका है। अगर ये साढ़े तीन रुपए के आसपास से कल अच्छा बाउंस बैक दिखाता है, रिकवरी दिखाता है, तो बहुत अच्छा दिन रहेगा। Otherwise it might be headed for तीन रुपए बीस पैसे। तो इन लेवल के बीच में जो दो सपोर्ट लेवल बताए हैं वहां पर आपको इस स्टॉक में काउंटर में एंट्री करनी है। दो कैंडल कैंडल स्टिक बनी थी बुलिंजर बैंड के बाहर, बैंडविड्थ चौवन के आसपास थी, कहा था सारा पैसा मत लगाना अभी यहां पर एवरेज के लिए रखना। तो ये जो दो लेवल हैं ये काफी अच्छे मोमेंटम है एवरेज करने के लिए। गोल्डन क्रॉसओवर क्या ये बंद हो जाएगा? दो दिन बाद पता लगेगा अगर बंद होना होगा, बट अभी के लिए पॉजिटिव मोमेंटम ट्रिगर कंटिन्यू है यहां पर इस स्टॉक में। सुपर ट्रेंड का सपोर्ट तीन रुपए बीस पैसे का, आरएसआई अस्सी के ऊपर चला गया था, इसलिए ध्यान रखिए रिटेल निवेशकों को कभी रिकमेंड नहीं करेंगे अस्सी के आसपास में कोई भी स्टॉक खरीदने के लिए। I hope ये छोटा और इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल का फाइव बाय फाइव रूल आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा और साथ-साथ में अगर आप प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर, अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय।